नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp पर आपके कुछ इस तरह से आपको ये एरर देखने को मिलता है temporarily banned. अगर आपका नंबर temporarily banned कर दिया गया है whatsapp की तरफ से और आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। कैसे unbanned करेंगे जो आपको टेम्परेरी बैन किया गया आपके नंबर को, यहाँ पर डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना। यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक्स है, उसको अप्लाई करना है, प्रॉब्लम आपकी with in twenty four hours solve हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं क्या कुछ हमें करना होगा इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ ये प्रॉब्लम आती क्यों है। कई बार आप करते क्या हैं, कोई whatsapp की जो कम्युनिटी गाइडलाइंस होती है उनके अगेंस्ट जो है आप कुछ कर देते हैं, कोई गलत फ़ोटो वीडियोस वगैरह शेयर कर देते हैं या कुछ स्पैम वगैरह कर देते हैं। whatsapp की कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट जो होते हैं वो स्पैम अगर आप करते हैं तो आपको बैन कर दिया जाता है। तो आपको कैसे unbanned करना है मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको छोटा सा काम करना होगा। सबसे पहले किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र का मैं ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र ओपन मैंने कर लिया है। अब यहाँ पर मुझे लिखना है whatsapp सपोर्ट। whatsapp सपोर्ट लिख के इसको ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको देखने को मिल रहा है कॉन्टैक्ट whatsapp, इसको ओपन करता हूँ। यहाँ से ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट whatsapp. यहाँ पर आप देख लीजिएगा whatsapp मैसेंजर सपोर्ट चाहिए या फिर आपका whatsapp बिजनेस सपोर्ट चाहिए। तो आपका whatsapp मैसेंजर में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ से हम उसको सिलेक्ट करेंगे। कॉन्टैक्ट अस लिखा हुआ है तो कॉन्टैक्ट अस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करेंगे आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। अब नीचे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर डालना होगा। फ़ोन नंबर कंट्री वाइज आपको डालना होगा। आपकी इंडिया है तो यहाँ पर इंडिया कंट्री का कोड डालकर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी, उसके हिसाब से आप अपनी कंट्री को यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर आप अपना नंबर डाल दीजिएगा, जो भी आपका नंबर है यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद ईमेल, आपको एक ऐसी ईमेल एड्रेस डालना है जो आपके मोबाइल में ओपन हो, क्योंकि जब आप यहाँ पर ये काम करेंगे तो आपको मेल के थ्रू बताएंगे आपकी प्रॉब्लम क्या थी, मतलब आपका जो whatsapp है वो कांटेक्ट कर सकेंगे आपको उस मेल के थ्रू। तो आप यहाँ पर अपनी मेल आईडी वही डालिएगा जो आपके मोबाइल में है। यहाँ पर मेल आईडी डाल दीजिएगा और सेम मेल आईडी यहाँ पर भी डाल दीजिएगा। एक बात का ध्यान रखना है, सेम मेल आईडी डालनी है दोनों में कंफर्म करके।
तो उसके बाद नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद यहाँ पर देखेंगे how do you how do you use WhatsApp. तो आप एंड्रॉयड में चलाते हैं, आईफोन में, या फिर जिसमें भी चलाते हैं आप उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। आईफोन है तो आईफोन, एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड। देन उसके बाद सेलेक्ट नीचे आइएगा और नीचे लिखना है आपको एक मैसेज टाइप करना है। वो मैसेज क्या मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर लिखना है आपको कुछ इस तरह से, आप देख सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर आप ध्यान से इसको देख लीजिएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो को रोक के आप यहाँ पर इसको एज इट इज़ लिख सकते हैं, देख लीजिए। तो यहाँ पर आपको ये सब लिखना है और नीचे आपको देखने को मिलेगा योर नेम। योर नेम में आपको यहाँ से कट करके आपका नाम लिख देना है और योर whatsapp number में आपको whatsapp number नंबर लिख देना है। whatsapp number कौन सा लिखना है, जो आपका बैन है। और यहाँ पर नीचे नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। बस आपका जो रिपोर्ट है वो सबमिट हो जाएगी और आपकी जो प्रॉब्लम है विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स वो सॉल्व कर दी जाएगी। मेल के थ्रू आपको बता दिया जाएगा। ठीक है गाइज, आपको यही सब करना होगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज, बस आपको आज की वीडियो में यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.